हेलो गाईज तो कैसे हैं आप लोग तो गाइस आज हम लोग बनाएंगे एक डिसको लाइट या फिर डेकरोसन लाइट घर के लिए दिसको बनाना बहुत है असान है चलिए इसको लोग बनाते हैं वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और चैनल को सद्रश्कराइब लिकान लेता हूं यहां पर मैंने दो लेडी बाहर लिकान ली है आप लोग देख सकते हैं आपर और इसमें तीन तीन पीन है क्योंकि यह तीन कलर में जलता है तीन अलग अलग कलर में तो यहां पर हम लोग लेंगे एक पाइप यहां पर मैं दूसरा पाइप ले रहा हूं पी के और कट करूंगा रेक्साबलेट के मदद से यहां पर आप लोग अपने हिसाब से इसकी लंबाई रख सकते हैं तो मैंने लगबग 8-9 cm लंबाई मैंने लिया है इसको और यहांपर मैंने इसको कट कर लिया है अब मैं रेट मार्क कागज जो होता है उससे मैं थोड़ा इसको घिश दूँगा ताकि यह कि मतलब प्लेन हो जाए इसका बेज तो guys मैं इसको यहां पर रगड़ूंगा अच्छे से तो यहां पर मैंने इसको रगड़ दिया है और बहुत ही अच्छे सेपीनिसिंँ हो चुका है प्लग देख सके हैं अब यहां पर हमने क्या किया है कि इस pvc पाइपा सीधी शीधी सीधी लाइने खिछ दी है हम लोग कुछ इस प्रकार से आपको भी खिछना है उसके बाद हम लोग यहाँ पर नीचे साइड में घुमा के एक लाइन खिच लेंगे इस पाइप पर तो मैं यहाँ पर मार्कर की मदद से लाइन खिच लेता हूँ कुछ इस प्रकार से यहाँ पर मैंने इसको कट कर लिया है बहुत अच्छे से सभी को और हमने जहाँ पर मार किया था नीचे मतलब पाइप के नीचे साइड में उहाँ पर हमने छोड़ दिया अब यहाँ से हम लोग इसको कटर की मदद से एक एक पीस बाहर लिकान देंगे एक पीस छोड़ेंगे और एक पीस कट करके बाहर लिगा देंगे तो कुछ इस प्रकार से करना है आप लोग स्क्रिंग पर देख सकते हैं अब यहाँ पहलेंगा मैं इसका नीचे का बेस बनाऊंगा तो इसके लिए मैंने यहाँ पर पीवी सी पाइप का इस्तमाल किया है और मैं इसको फेवी क्यूग की मदद से अच्छे से चिपका देता हूं तेहाँ पर मैंने इसको चिपका दिया है अब थोड़ी कटिंग करेंगे इसकी तेहाँ पर मैंने इसकी कटिंग कर लिया है अब हम लोग दूसरी तरफ इसका कभर लगाएंगे तेहाँ पर हम मैंने माप करके गुलाई में काट लिया है उस चिपकाने से पहले मैं यहाँ प कण काठा था हम लोग उस पर फेवी कियो के मदद यहां पर मैं फेवी कियो की मदद से चिपदे तहां हूं बहुत ही अच्छे से तो यहां पर मैंने इसको चिपका दिया है अब मैं इसको जो हमने पाइप कट की थी हम लोग उस पर कुछ इस प्रकास से इसको फेवे क्यों की मदद से चिपका देंगे तेहां पर हमारा पाइप बहुत ही अच्छे से चिपक चुका है तो हमारा पहला प्रोजेक्ट बन के रेडी हो चुका है तो गाइस आप लोग इसमें किसी तरह का भी एलेडी लगा सकते है तो यहां पर हमारा पुड़ा अच्छे से चिपक चुका है पाइप और मैं आपको इसको जला के दिखा रहा हूँ यहां पर तो आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छे से वर्क कर रहा है और हम लोग इसको थोड़ा अभी अच्छा नहीं दिख रहा है इसको उल्टा करेंगे तो बहुत अच्छा दिखेगा तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि यह कितना अच्छा अमेजिंग दिख रहा है तो गाइस यहां पर मैं एक और बनाऊंगा तो गाइस यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने एक PVC पाइप ली है जैसे हमने पिछली बालव में लिया था और मैंने कुछ इस प्रकार से इसमें छेद कर दिया है सरकल में और हम लोग इसमें जैसे पिछली पिछले प्रोजेक्ट में कनेक्शन किया था light का वैसे ही सेम करेंगे कर दो दो कि अजया है तो गाईस आपको यह प्रोजेक्ट कैसा लगा कमेंट करके ज़रू बताएं तो मिलते हैं किसी नेस टापिक में तब तक के लिए जय हीन जय भारत किसी नेस बताएं